पार्टी को मजबूत करने के उदेश को लेकर वरिष्ट नेता गयोर सिद्की के नित्रितों में सदस्यता अभियान चलाया गया जिसके चलते पूरे प्रदेश भर में समाजवादी पार्टी से जुड़ने लोगों को बना कर जोड़ा जा रहा है समाजवादी पार्टी 36 गड़ में पार्टी के रास्टी अध्यक्ष के निर्देशा नुसार पांत जुलाई 2022 से सदस्यता अभियान चलाने जा रही है जिसके चलते पूरिट प्रदेश वर जिलों में समाजबादी पार्टी के वरिष्ट कार्यकरता हों तवारा सलसिता अभियान चला कर लोगों को समाजबादी पार्टी से जुड़ने को लेकर सलसित बनाया जा रहा है जिसके चलते दुर्गन में भी सदस्ता अभियान चलाए गया आयोजन करता वरिष्ट निता गयूर सिद्धी की ने बताया कि छतिजगत प्रदेश के समझत संभागों में जिलास्तर पर अभियान के शुरुआत की जा चुकी है विगत दो दिनों से दुर्ग फिलाई में अभियान शुरू भी किया गया है जो आगामी मा करमशा चालू भी रहेगा जिसमें अब तक एक हजार से जादा लोगों ने समाजवादी पार्टी से जुड़कर अपनी सदस्ता रसीद ली है इस आउसर पर जिलाध्यक्ष सेयद स मानमी स्री अख्ली सियादोजी के निर्देशा अंसार एक जुलाई 2022 से लेके लगातार सदस्ता बयान का निर्देश दिया गया है जिसमें हम लोग छत्तित गड़ में अउतायत मात्रा में लोग बाओं को पार्टी से जोर रहें जिससे पार्टी का संगटन मजबूत हो औ आगे हम लोग चुनाओ में भी खागी दारी लेंगे और हम चत्तित गड़ में अपनी मजबूती यहां परदान करेंगे राष्टी कार्यकानी हमारी भंगों चुकिया, पार्टी के समिधान का अनुकार जो 5 से 6 साल का कार्यकाल होता है जो खतम हो चुका है इसके बाद हमारी राश्रे कारवाणी सी बैठक होगी, and then उतके बाद सभीष करवें कारवाणी चुमule जाएंगी, and last time, we have a new style. पर चुनाव के पहले बाटी मजबीती के साथ सभी सभी सभीजों में खड़े होगी और उसी को लेके संग्ठन को मजबूत के निखले मरस पसता आवियान चला जा रहा है जोकि आज पाचवा दिन है दुर्ग जिले में बाटी सभी जिलों में लगवलगोत हर किलो में हर संग सभी जिलों में अधरी अधरी प्रिया के तरफ से यहां पर चुटी जिलों में लगवलगोत हरा रहा है यह आगामी शनाव को देखते हुए दोजार तेश में विधान सभा की तैयारी के रुप में हम लोग यह सभी साथ वियान को जोट किया जाया है और राच्टी अप्रेक के मिज़ेशन उसाथ यहाँ पर पुरे पुर्देश में हर जनपर में हर संभाग में करमशा लगातार जो रहा और भाड़ी तादाद में लोग हमारे इसमेशन के जोड़ रहे हैं और यह तैयारी हमारी इना आदामी विजान के लिए हमारा आदामी के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट